चलिए NIMCET के एक और नए टॉपर से मिलते हैं, सेजल वर्मा से, जिनका ऑल इंडिया रैंक 65 है, जो मुजफ्फरनगर यूपी से है। तो सेजल, सबसे पहले तो 65 रैंक के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir.
ये रैंक आपने फाइनल ईयर के साथ अचीव की है, तो सेजल ने ये रैंक फाइनल ईयर के साथ अचीव की है।
Yes sir.
दोनों का मैनेजमेंट इतना अच्छा रहा कि दोनों जगह अच्छा परफॉर्म किया। तो सेजल, आपकी जो इंटायर सक्सेस जर्नी है, कब सोचा था, फिर किस ढंग से पढ़ाई की और दोनों का मैनेजमेंट कैसा था?
Sir, NIMCET के बारे में मैंने सेकेंड ईयर से सोचा था और सेकेंड ईयर से ही आपके साथ जुड़ी हुई हूँ। मैं आपका ही कोर्स शुरू से फॉलो कर रही हूँ और मैनेजमेंट के लिए मैं क्या करती थी, अपनी बुक्स जो है वो क्लासरूम में ले जाती थी NIMCET की स्टडी मटेरियल, और एक कोने में बैठ के मैं उसको सॉल्व करती रहती थी ताकि टाइम इधर उधर ना जाए ज़्यादा। फिर वापस आके भी उसको ही सॉल्व करती थी और कॉलेज का मैं सिर्फ लास्ट के 5-6 दिनों में ही कवर करती थी।
ओके, तो आपने कॉलेज का केवल लास्ट के कुछ हफ्ते, एक आध हफ्ते पढ़ा और उससे आपने कॉलेज में क्या परफॉर्मेंस रही आपकी?
8.2 CGPA रही।
Very good. अब ये बताओ, आपका इस साल का फाइनल ईयर का एग्जाम कब था?
कॉलेज में सर मई में मेरे ख़त्म हो गए थे।
मई में खत्म हो गए थे। मैं ये क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ कि कई सारे बच्चे जब मुझसे बोलते हैं कि सर सेमेस्टर एग्जाम आ रहे हैं, कॉलेज के एग्जाम आ रहे हैं, कैसे मैनेज करें, तो आपने मई में ये एग्जाम दिया और जून में आपको NIMCET का एग्जाम देना था, राइट?
Yes sir.
तो ऐसा होने पे कई बच्चे बोलते हैं सर अब तो टाइम ही नहीं बचा। तो पहले तो ये बताओ, जब मई में एग्जाम आया तो उस दौरान NIMCET के लिए आपने क्या कंप्रोमाइज़ किया, कितने घंटे NIMCET की पढ़ाई की, और जब एग्जाम खत्म हो गए तो थोड़े से दिन जो बचे थे उसमें क्या थॉट था आपका?
सर, NIMCET को तो मैंने बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया ना, मैंने कॉलेज ही कॉम्प्रोमाइज़ किया है। तो मतलब अगर 4 यूनिट्स आती हैं कॉलेज में तो अगर मैं 2 भी अच्छे से करके जा रही हूँ तो मैं ठीक ठाक CGPA score कर रही हूँ। तो मैं यही करती थी, बस जो करती थी वो अच्छे से करके जाती थी। ऊपर से उसमें जैसे चॉइसेस आती थी ना तो स्मार्ट वर्क खेलती थी कि 4th unit भी आधा कर जाओ ताकि वो आधा कवर हो जाए वहाँ पर, तो मैं उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करती थी।
जी,
और लास्ट के डेज में भी मैंने 8 आवर्स तो एटलीस्ट दिया ही है NIMCET को, बचे हुए 2-3 घंटे कॉलेज को देती थी।
ड्यूरिंग कॉलेज एग्जाम भी आप NIMCET की पढ़ाई करते रहे?
Yes sir.
देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो सेजल ने बोली, बहुत कम लोग ऐसा कर पाते हैं और स्मार्ट वर्क किया कॉलेज यूनिवर्सिटी के लिए। I think आपने फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में अच्छे परसेंटाइल बनाए हुए थे।
यस सर, हाँ।
हाँ, तो देखिए दो चीजें, मतलब उसकी बातों से समझ में आ गया, टॉपर लोग यही होते हैं कि फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में परसेंटाइल अबव बना ली, एग्रीगेट भी देखिए 8.5 बना, कॉलेज की स्टडी को बड़ा स्मार्ट तरीके से मैनेज किया कि सारे टॉपिक ना करते हुए भी आधे किए, हफ्ते में एक आध हफ्ता पढ़ाई की। और सोचिए कि ड्यूरिंग फाइनल ईयर एग्जाम के बाद भी NIMCET की पढ़ाई कंप्रोमाइज नहीं की, इवन NIMCET की पढ़ाई की। ये सच में बहुत बड़ी बात है और मुझे लगता है 80-90% लोग, क्योंकि मैं पढ़ाता हूँ मैं जानता हूँ, नहीं कर पाते मैनेज। ये बहुत तगड़ा मैनेजमेंट है आपका और इस तगड़ा मैनेजमेंट का आपको एनआईटी में भी जाके फायदा मिलने वाला। कैसे? क्योंकि जब NIT में Semesters होंगे तो वो तो आप टॉप करोगे, पर आपको पैरेलली बहुत सारी लैंग्वेजेस सीखनी है, कोडिंग पे वर्क करना है, क्योंकि जब कंपनी कैंपस के लिए आती है तो आपको हाईएस्ट पैकेज उन्हीं बच्चों को मिलता है जिनके पॉइंटर तो ठीक है, पर उनने और क्या मल्टी डायमेंशंस काम किए, क्या क्या उनका एक्स्ट्रा टैलेंट था।
Is connected.
तो ये टैलेंट को आप मतलब ये बहुत कम लोगों में मिलता है, ये बहुत अच्छा आपने बताया, तो इसको आप और एक्सप्लोर करना, क्योंकि पॉइंटर बनाना कॉलेज में भी टफ नहीं, जो वो पढ़ाएंगे क्योंकि ऑटोनॉमस होता है वही नोट्स से आता है।
बिल्कुल सर। हाँ जी।
तो आप उस दौरान और during first second third semester के दौरान आप कॉम्पिटिटिव कोडिंग पे काम करना, अपनी स्किल्स पे काम करना, उसका फायदा मिलेगा।
Yes sir.
तो आप ये बताओ अपने जूनियर्स को आप क्या मैसेज देना चाहोगे, क्योंकि बहुत अच्छी चीजें बताई हैं आपने।
जूनियर्स को तो सर मैं ये कहना चाहूँगी कि जो NIT होने का एक टैग होता है वो बहुत ही ज़्यादा एक अपने आप में अच्छी फीलिंग होती है। तो जूनियर्स को मैं कहूँगी कि मिलना ज़रूर NIT में मुझे, और मैनेजमेंट पे फिर वही बहुत ज़्यादा ध्यान देना, NIMCET फोकस रखना, NIMCET ही फोकस है, उसी पे फोकस रखना और बेस्ट टू बेस्ट देने की ट्राई करना। मोटिवेशन तो माता पिता होते ही हैं।
बिल्कुल सही बात है। और NIT जो अभी इसने बोली सेजल ने बात कि NIT जाना इसलिए अच्छा है क्योंकि वहाँ थोड़े से लोग जाते हैं, अच्छा क्राउड होता है, अच्छा एक्सपोजर मिलता है, बहुत कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट होता है, क्योंकि हर वो बच्चा आ रहा है वहाँ पे जो कॉम्पिटिशन की तैयारी करके आया है, तो ये एक प्लस पॉइंट होता है।
Connected.
तो सेजल आपके साथ, क्योंकि आप अवार्ड सेरेमनी में आज आए, अवार्ड सेरेमनी भी अटेंड किया आपने, तो उसका क्या एक्सपीरियंस रहा आपका, कैसा एक्सपीरियंस रहा?
वो तो सर अपने आप में एक जश्न था। अवार्ड सेरेमनी तो पहली बार शरद सर को लाइव देखा तो वो भी अलग फीलिंग थी और सेलिब्रेशन था, बहुत अच्छा लग रहा था हाँ कि कुछ तो अचीव करा है लाइफ में, और मोटिवेशन भी थी कि और बेटर करना है, इससे भी बेटर करना है, और जहाँ कमियाँ रह रही हैं उनको ग्रैप्स करके फिर से और उस पर मेहनत करनी है।
Very good. अब आपके साथ आपके पापा भी आए, तो मैं चाहूँगा कि वो भी आए स्टेज पे और अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। तो सर सबसे पहले तो सेजल की 65 रैंक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, और उसके साथ साथ आप भोपाल अवार्ड सेरेमनी में आए, इसके लिए भी बहुत बहुत मैं आपको thank you बोलूँगा।
Ji thank you
तो अब मैं ये जानना चाहूँगा, आज आपने अवार्ड सेरेमनी भी अटेंड की, दूसरा सेजल को लेके क्या बोलेंगे, क्योंकि अभी जो इसने बताया, मैं जब भी बच्चों से कुछ पूछता हूँ, इंटरव्यू लेता हूँ, मुझे सच में बहुत सारी नई बातें पता चलती है। इसने बहुत ही स्मार्ट स्किल के साथ दोनों का इतना तगड़ा मैनेजमेंट किया और दोनों जगह इसने बेस्ट परफॉर्म किया, तो आप क्या कहना चाहोगे?
सर. Sejal बहुत मेहनती है, जो जो ये चाहती है हम तो केवल इसके पीछे खड़े हो गए सर, इसको सपोर्ट देते हैं, क्योंकि हमें पता है कि ना तो ये गलत सोचती है और जो सोचती है उसको अचीव करती है। तो सर हम तो हमेशा इसके लिए सपोर्टिव रहे हैं सर, तो मेरी पूरी फैमिली इसके साथ सपोर्ट करती है
जी, तो आज सर आप दिन भर अवार्ड सेरेमनी में रहे, कैसा लगा आपको?
सर। बहुत अच्छा लगा कि हम फैमिली में आए हैं सर, हम सेरेमनी में नहीं आए हैं। आपसे मिलने के बाद लगता है कि सेजल ने जो impetus चूज़ किया था वो सबसे अच्छा कोचिंग सेंटर था, और आपसे मिलने के बाद तो हमें लगता है कि जो इसने चूज़ किया था वो बिल्कुल राइट डिसीजन था सर इसका।
Thank you sir. और एक्चुअल में मैं भी ये मान के चलता हूँ कि impetus gurukul एक इंस्टीट्यूट की जगह एक परिवार है और इस परिवार में ऐसे लोग जुड़ते रहें और ऐसे ही बढ़ता रहे।
बिल्कुल
तो once again congratulation and all the best and thank you, आप भोपाल आए, ये बच्ची बहुत आगे ग्रो करे, बस यही शुभकामनाओं के साथ। Thank you बेटा,
thank you sir.
Thank you.
thank you, thank you.
Sir आपसे मिलके बड़ी खुशी।